हेलो डियर्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे mogra plant के ऊपर। अगर आपका मोगरा बिल्कुल सूख रहा है, पत्ते झड़ रहे हैं, बिल्कुल भी मोगरा हेल्दी नहीं है, या फिर मोगरा ठीक ठाक है लेकिन उसमें फ्लावरिंग नहीं हो रही है, तो दोनों सिचुएशन में हम किस तरीके से मोगरा को हेल्दी बना सकते हैं और उससे खूब सारे फ्लावरिंग ले सकते हैं। आने वाला समय मोगरा का ही होने वाला है। जितनी ज़्यादा गर्मी होगी उतना ज़्यादा मोगरा खिलेगा। बस डिपेंड करता है कि आप इसकी केयर किस तरीके से करते हैं। मौसम तो साथ देगा ही, लेकिन आप ज़रा सी केयर करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसकी मिट्टी किस तरीके से होनी चाहिए, कौन सा fertilizer देना है, किस तरीके से केयर करनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो पर मिलेगी। तो दोस्तों, आपका अपनी gardening channel gardening with moms में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इंस्टा या फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, मेरा मोगरा का पौधा अब इस सिचुएशन में आ गया है, तो मुझे अब डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मोगरा पहले के बनिस्बत काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है, कई गुना ज़्यादा बेहतर इसकी कंडीशन है। और इसके पत्ते आप देख सकते हैं काफ़ी चमकदार हैं, एक भी पत्ता आपको ऐसा नहीं लगेगा जो पीला है या डल नज़र आ रहा है। हाँ, रिसाइकल की वजह से कई बार पत्ते पीले होते हैं, वो नेचुरल प्रोसेस है, वो तो होगा ही, उससे डरने की बात नहीं है। लेकिन कई बार नए पत्ते भी पीले होकर झड़ने लगते हैं, ब्राउन हो जाते हैं, तो उसमें आप अपने मोगरा की फिर से केयर करेंगे तो आपका मोगरा भी इस तरीके से हेल्दी हो जाएगा। अक्सर विंटर के सीजन में मोगरा का प्लांट डोरमेंसी में चला जाता है और जैसे ही बसंत ऋतु आएगा उसके आप उसकी फिर से केयर करेंगे तो फिर से वो हरा भरा सेहतमंद हेल्दी हो जाता है और आने वाले समय में मार्च अप्रैल से वो फ्लावरिंग प्रोड्यूस करने लगता है। बस आप पर डिपेंड करता है कि आप उसकी केयर सही तरीके से करें। एक ऐसा fertilizer मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी जिसे बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है और वो दोनों काम करता है। जैसे पौधे में ग्रोथ नहीं हो रही है, पौधा अनहेल्दी है, उसमें भी काम करता है, और अगर फूल नहीं आ रहे हैं, आने वाले समय में आपको खूब सारे फूल चाहिए तो उसके लिए भी वो काम करता है। उससे पहले आपको एक चीज़ करनी है, मिट्टी के बारे में जानकारी। मिट्टी आपको इस तरीके से बनानी है जो खुरपी की मदद से नहीं, आपकी उंगलियों से ही मिट्टी की गुड़ाई हो जाए। ये बहुत ही सिंपल तरीका है पहचानने का कि आपकी मिट्टी किस क्वालिटी की है। गमले में जो भी आप मिट्टी बनाए हैं जिसमें आपका मोगरा का प्लांट लगा हुआ है, उसकी मिट्टी हाथों से ही गुड़ाई हो जानी चाहिए। इस तरीके की मिट्टी आपको बनानी है। यहाँ पर देखिए मिट्टी आपको सख्त नज़र आ रही है, लेकिन इस तरीके से अगर मैं उंगली चलाऊंगी तो मिट्टी बिल्कुल भुरभुरी हो जाती है। तो इस क्वालिटी की मिट्टी आपको मोगरा के लिए बनाना है। वेल ड्रेन, न्यूट्रिशंस रिच होना चाहिए, उसमें सारे माइक्रोफाइबर्स होने चाहिए, विटामिन्स होने चाहिए। जितने भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो पौधे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, खासकर मोगरा के लिए।
अगर मिट्टी में गुड़ाई करने के लिए आपको खुरपी की ही मदद लेनी पड़ रही है तो इसका मतलब है कि आपकी मिट्टी सख्त है और मिट्टी में ही मेन प्रॉब्लम है, इसी वजह से पौधे में ग्रोथ नहीं हो रही है, पौधा अनहेल्दी हो रहा है। तो आप पहले मिट्टी को सुधारें। फर्टिलाइज़र अपना काम करता ही है, लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि आपने मिट्टी किस तरीके की बना रखी है। अगर आपने जमी हुई मिट्टी डाल रखी है गमले में तो फर्टिलाइज़र उतना अच्छा काम नहीं करेगा, क्योंकि फर्टिलाइज़र मिट्टी में ही रह जाएगा, ऊपर की परत में जड़ों तक पहुंचेगा ही नहीं। और कोई फर्टिलाइज़र आप डाल रहे हैं तो वो जड़ों तक जाना चाहिए, जड़ों से ही फिर प्लांट को कोई भी चीज़ पहुंचता है। तो इसलिए मिट्टी को हमेशा वेल ड्रेन बनाइए, भुरभुरा बनाइए। कैसे बनाना है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगी। अभी जो ये कंडीशन है मेरे मोगरा के प्लांट की, इससे मैं हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड हूँ, क्योंकि पिछले दिनों मेरा मोगरा बस मरने ही वाला था, किसी तरीके से मैंने उसे सेव कर लिया है। तो उसके कंपैरिजन में ये जो मुझे रिज़ल्ट मिला है, इसीलिए मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है और मैं सेटिस्फाइड भी हूँ। मैंने जो एक्सपेरिमेंट किया अपने प्लांट के साथ वो सक्सेस रहा और काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मुझे मिल रहा है। अभी मैं आपको उसका पिक दिखा देती हूँ कि पिछले महीने ये किस तरीके का लग रहा था और आप खुद कंपेयर कर लेंगे कि पिछले महीने के मुकाबले इसमें कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है और कितना अच्छा प्रोसेस इसमें हो रहा है, आने वाले दिनों में कितना अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये देखिए, ये दो महीने पहले का पिक्चर है। यहाँ पर आप देखिए मोगरा किस तरीके से सूख गया है, बिल्कुल भी इसमें नई ग्रोथ नहीं है, ना ही एक पत्ती बची थी। अब ये देखिए, ये एक महीने पहले की पिक्चर है, इसमें देखिए कितनी अच्छी तरीके से शूट्स आ रहे हैं। तो इसी के तरीके से धीरे धीरे करते करते अब मेरा पौधा पूरी तरीके से हरा भरा हो रहा है और बिल्कुल वक्त के साथ, जैसे कि अभी मार्च शुरू हो गया है तो इसमें फूल भी आने शुरू हो गए हैं। बिल्कुल भी मेरा पौधा लेट नहीं है, जिसका मतलब है कि मैंने जो इसमें चीज़ें डाली थी वो काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही है। इसमें मैंने पिछले महीने कुछ सूखे हुए फर्टिलाइज़र्स डाले थे। कब कौन सा फर्टिलाइज़र डालना है ये भी मायने रखता है पौधे में अच्छा रिजल्ट पाने के लिए। कुछ मैंने ड्राई फर्टिलाइज़र डाले थे और उसके साथ और भी चीज़ें डाली थी। आज वही फर्टिलाइज़र मैं लिक्विड फॉर्म में आपको डाल के दिखाऊंगी, क्योंकि अभी हमें लेना है इससे बहुत ज़्यादा फूल, और बहुत ज़्यादा फूल लेने के लिए इसमें चाहिए बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रोथ। तो दोनों चीज़ें आपको इस फर्टिलाइज़र में मिल जाएगा। जैसे कि ये ड्राई फॉर्म में मैंने डाला था, ये है दोस्तों केले के छिलके मैंने सुखा करके इसमें और भी ज़्यादा चीज़ें मिला करके, क्योंकि उस वक्त पौधे में ग्रोथ भी चाहिए थी, पौधे को हेल्दी भी बनाना था। अभी पौधा हेल्दी है, हमें सिर्फ फूल चाहिए और ग्रोथ चाहिए, तो उसके लिए हमें फिर से बनाना लेना है और इसके छिलके की ज़रूरत है हमें। इसमें कई सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं और साथ ही फास्फोरस की मात्रा इसमें बहुत अधिक होती है, जो फूल बनाने के लिए काफ़ी हेल्प करता है पौधे को।
प्लस ग्रोथ भी इससे बहुत ही अच्छी होती है। ग्रोथ इसमें आप कहेंगे कि डबल तेज़ी से हमारे पौधे में ग्रोथ हुई है। तो ये जो केले के छिलके का जो फर्टिलाइज़र है, ये हमें किस तरीके से लेना है वो मैं बता देती हूँ। केले को छील लिया है हमने और इसके छिलके को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। कट करके इसमें करीब एक से डेढ़ गिलास जितना पानी हमें डालना है। पानी डालने के बाद आपको क्या करना है, दस मिनट स्लो फ्लेम में आप इसे बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के बाद आप इसे फिर ठंडा कर लेंगे। बिल्कुल भी ठंडा हो जाना चाहिए, गर्म बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और धीमी आंच पर ही इसको आपको बॉईल करना है दस मिनट। तो इस तरीके से इसका फाइनल लुक हो जाएगा। हमने बॉईल कर लिया है, पानी का कलर पूरी तरीके से चेंज हो गया है। इसका मतलब है छिलके में जो भी चीज़ें थी इसका अर्क छिलके का पानी में पूरी तरीके से आ गया है। अब हम इसे अलग कर लेंगे। छन्नी से भी आप छान सकते हैं या इस तरीके से आसानी से अलग हो जाता है। तो यहाँ पर हमारा बेस्ट फर्टिलाइज़र फॉर मोगरा तैयार हो गया है। मोगरा के साथ साथ आप इसे किसी भी फूल वाले पौधे में डालिएगा तो उसमें ग्रोथ भी अच्छी होगी और ग्रोथ अच्छी होगी तो फूल भी अच्छे तरीके से खिलेंगे। तो ये हमने जितना भी फर्टिलाइज़र बनाया है, आज मैंने सिर्फ मोगरा के लिए बनाया है, तो सारा फर्टिलाइज़र मैं मोगरे में डाल दूँगी। तो ये एक गिलास फर्टिलाइज़र है और ये मेरा करीब चौदह इंच का पॉट है, तो इसमें मैं ये सारा फर्टिलाइज़र डाल दूँगी। आपको बस यही ध्यान रखना है कि जो भी आप फर्टिलाइज़र डाल रहे हैं, खासकर लिक्विड फर्टिलाइज़र, वो इतना ज़्यादा भी ना डालें कि ड्रेनेज होल से बाहर बह के वेस्ट हो जाए, या फिर इतना कम भी ना डालें कि ऊपर की मिट्टी में ही रह जाए, अंदर जो उसकी जड़ें हैं वहाँ तक पहुँचे ही नहीं, उससे पहले ही फर्टिलाइज़र सूख जाए। तो आपको इस तरीके से अंदाज कर लेना है अपने पॉट के साइज के हिसाब से। और ये फर्टिलाइज़र जो आपको डालना है इसमें ध्यान रहे कि केले के छिलके इसमें ना जाएं, क्योंकि गीले केले के छिलके फंगस पैदा करते हैं। ड्राई केले के छिलके आप एकदम इसमें डाल सकते हैं। तो केले के छिलके अगर गलती से गिर जाते हैं तो उसे अलग कर लें और कभी भी कच्चे केले का जो छिलका होता है वो मिट्टी में आप डायरेक्ट ना डालें। ये जो हमारा बच गया है इसको दोबारा बॉईल करने से फ़ायदा नहीं है। अब इसमें कुछ भी नहीं बचा, आप इसे कंपोस्ट बिन में डाल दें या फिर ड्राई करके फिर आप इसे पौधे में दे सकते हैं। दोस्तों चलिए अब मैं उनके नाम हाईलाइट कर देती हूँ जिन्होंने मेरे पिछले वीडियो में सही जवाब दिया था। रेखा निज्जर जी पंजाब से। तो आज का मेरा सवाल है कि मोगरा के पौधे को यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में टोटल कितना समय लगा है, मैंने वीडियो में आपको बताया है। तो इसका जवाब कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। जवाब के साथ अपना नाम और आप कहाँ से ये ज़रूर मेंशन कीजिएगा। तो देखा दोस्तों आपने कितना सिंपल सा प्रोसेस है। मिट्टी आपको अच्छी बनानी है, पौधे की प्रूनिंग भी आप कर सकते हैं। अगर आपका पौधा थोड़ा सूख रहा है तो सूखे हुए ब्रांचेज और पत्तों को कट कर दे, वापस से ये फर्टिलाइज़र डालें। हर पंद्रह दिन में इस फर्टिलाइज़र का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है।
और मैं आपको बता दूं, हमारे चैनल पर हर पौधे का ट्रीटमेंट ऑर्गेनिक तरीके से ही किया जाता है। मैं बिल्कुल भी केमिकल फर्टिलाइज़र अपने प्लांट्स में यूज़ नहीं करती हूँ। पौधा कभी भी आपका अनहेल्दी है, कोई भी पौधा हो, उसको फूल पाने के लिए एकदम से फर्टिलाइज़र ना डाला करें। पौधा हेल्दी होगा तो खुद ब खुद फूल प्रोड्यूस करेगा। कोशिश करें पौधे को हेल्दी बनाएं, तब जा कर के नेचुरल तरीके से वो फूल प्रोड्यूस करे। दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मैं मिलूंगी आपसे परसों फिर किसी न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, happy gardening.